हेलो व्यूवर्स वेल्केम चुमाई यूट्यूब चैनल चुकंदर की रस में शहद मिलाकर पीने से आपको कौन कौन से लाब हो सकते हैं इस वीडियो में जानिए रक्त चाप कम करें चुकंदर के रस और शहद की मिश्ण में नाइट्रेट की मात्रा सही होती है जिससे रक्त धमनी फैलती है और रक्त का प्रभाव सही होता है इसे आपका रक्त चाप कम होता है रोक्षम तंत्र को सही करता है इस घर पर बने जूस में एंटियोक्सिडेंट होते हैं जिससे रोक्षम तंत्र मजबूत होता है इसे कई बिमारियां भी दूर होती है भूलने की बिमारी से बचाए चुकंदर के रस और शहद के मिशन से दिमाग में रक्त प्रभाव सही से होता है जिससे भूलने की बिमारी से बचाजा सकता है दिल का दौरा पढ़ने से बचाए चुकंदर के रस और शहद के मिशन से दिमाग का भी रख प्रभाव सही रहता है और रख धमनी फैली रहती है तो इससे दिल का दौरा नहीं पढ़ता और दूसरी दिल की बिमारियों से भी बचाव होता है हड्डियों को मजबूत करता है इस जूस में सिलिका की मात्रा अधिक होती है जिसे हड्डियां अधिक केल्शियम सोक लेती है इसे हड्डियां मजबूत हो जाती है स्वास्त गर्भावस्ता को बढ़ावा देता है इस जूस में folic acid की मात्रा अधिक पाई जाती है जिससे मही लाएं और एजन में बच्चे दोनों को सही पोशन मिलता है इसे गर्बावस्ता का समय सही गुजरता है वजन कम करें इस जूस में calories काफी कम होती है और antioxidant और fiber अधिक मात्रा में जिससे आप आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में चुकंदर के जूस में शहद मिला कर पीने से कौन-कौन से लाब आपको होते हैं इसके बारे में बताया है अगर आपको मेरे दोरा दी गई यह जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए इंपोटेंट टिप्स पाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि आप तक हमारे दोरा कुछ ऐसे ही इंपोटेंट टिप्स पहुंच सकें और आप उनसे लाब उठा सकें ठेंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो हैव अगूड डे